नमस्कार दोस्तों मैंने नामे स्वामधी प्रंदी टेक्मेंट के न्यूव वीडियो पे अब सभी का स्वागत है सक्सेस का मतलब सभी के पास सेम नहीं होता है किसी के पास होता है मनी किसी के पास होता है फेन किसी को लगता है सक्सेस का मतलब है सिर्फ रेस्पेक्ट प्यार यह सब चीज़, so success जो चीज़ है वो सब अलग-अलग लोगों के पास अलग-अलग thinking पे बैठा हुआ है, तो आज मैं इस वीडियो पे आप लोगों कुछ ऐसा चीज़ के बारे में बताऊंगा जो एक successful person के अंदर रहता है, जो भी इनसान लाइफ में successful बनता है, उसके अंदर ये सारे गुन रहता है, तो पहला जो गुन है उसका नाम है कि they all have the strong purpose, मतलब ये लोग जो चीज़ के बारे में सोचते हैं वो लोग एकदम strongly उसको अपने अंदर बैठा लेते हैं कि भाई कुछ भी हो जाए मैं इस purpose से नहीं हटूँगा, मेरा कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी situation मेरे सामने आ जाए मैंने जो ठीक किया है मेरा जो purpose मैंने set कर लिया है उसको छोड़के में कभी अलग नहीं होगा, So the next point is they know what they want, first of all you have to know what you want, When you know that हां ये मेरा need है उसके बाद आप कुछ चीज को कर पाऊ तो पहले आपको अपने need को पैचारना पड़ेगा और एक बार अगार आप अपने need को जान जाओगे कि हां ये मैं चाहता हो मेरे को ये चाहिए उसी दिन से आपके अंदर एक जुनून पैदा होगा कि नहीं भ अगर आपके पास कोई भी एम है सिर्फ एम रहने से नहीं होता है आपको कोई भी वह डूढ़ना पड़ेगा जिस वह से आप उस एम तक पहुंच सकते हो तो इसलिए कोई भी उल्टा फुल्टा चीज के चीज को अपना एम बना मतलेना आपको अगर लगता है कि हां भाई आपको खुद को लगता है कि नहीं भाई मेरे अंदर वह केपाबिलिटी नहीं है तो प्लीज वह चीज के बारे मत सोचो हमेशा जो एम होना चाहिए वह अपने आपके उपर होना चाहिए कि आप अपने आपको किस तरह काबिल समझते हो और उसी हिसाब से आपको अपना ए लाइक में कुछ भी चीज सीखने का कोई हूमर नहीं होता है तो जो लोग सक्सेस्फुल लाइक में होते हैं वो लोग हमेशा कुशिश करते है कि मेरे को हर एक चीज से कुछ ना को सीख लेनी है हाँ मैंने यह चोटा जीज देखा बट इसके अंदर भी कुछ मीनिंग हो सक करता है अगर वो मीनिंग यह लोग अच्छे से उदर से निकाल लेते हैं तब ही जाकि यह लोग अपने लाइफ में वो चीज को यूज करते हैं और उसी के बाद बनता है वो लोग एक सक्सेस्फुल परसन इन देर लाइफ नो फीफ्थ पॉइंट इस देर आलवे स्टिक अगर अगर आपका फोकस रहेगा उस देर रहेगा उस एम के ऊपर तो आप ऽे सक्सेस्फिस मिलेगा इसलिए successful person ऐसा नहीं कि एक दिन में उसका success मिल गया बट बहुत कम time में उसको success मिल जाता है जो ये सारे चीज ये सारे गुन अपने अंदर रखते है इन लोग का जो patience होते है ये बहुत जादा होता है मतलब आप देख रहे हो कि आप अचा चलो भाई मैंने एक YouTube पे चैनल बनाया और उस चैनल के उपर में काम कर रहा हो हर दिन का दो घंटा भी में काम कर रहा हो फिर भी में देख रहा हूँ मेरा कम से कम मैंने 100-300 वीडियो डा लिए फिर भी मेराा अजा सब्सक्राइबर नहीं हो रहा है यहाँ सब्सक्राइबर तो हो गया बट मेरे जो watch time है वह नहीं आरा है लोग कर् devo जा रहा है मेरा व्यूद हो जा रहा है सब्सक्राइब हो जारा है वह नहीं आ रहा है ऐसा पुछको situation पर आपको क्या लगता है कि यूटूब मेरे लिए नहीं है मैरे से नहीं होगा ही ही YouTube वह क्विट कर देते है YouTube आप क्या करें यह तो हम हार बार माल ले तो आपके अंदर वो patience नहीं है आप क्या सुचे कि देट सो वीडियो डाल दिये मेरा कोई भी views तो आ रहा है बड़ वच्टाइम नहीं आ रहा है तो मैं करूं में छोड़ देता हूँ बट आप यह नहीं सोचे कि आज देट सो वीडियो पर नहीं आ रहा है हो सकत के लिए उन लोग के अंदर जो patience से वो बहुत जादा होता है इसलिए उन लोग को सक्सेस मिलता है इसका मतलब क्या है कि उन लोग अपने उपर बहुत जादा believe रखते है आपने आपको विश्वास करते है कि they know their capability कि उन लोग के अंदर जो skill है उसके उपर इसका बहुत कर लूगा और वो क्या करता है कि यह जो skill है यह तो है मेरे अंदर और कुछ देख लेता है बोलो वो नहीं करते है जो उसके अंदर skill है वो उसकी को brush up करकर करकर कि उसको इतना अच्छा बना देते है कि उसको हर चीज में success मिलते रहता है Now the 8th point is their acceptance power is really high क्या होता है कि हम लोग क्या देखते हैं कुछ negative चीज देखते हैं तो हम लोग क्या सुचते हैं आरे यार ऐसा हो गया मतलब फीग है भाई इसको bypass करते हैं ने तो अपने साथ अगर कोई भी बुरा चीज होता है मैंना हम लोग माथा पागर के बैट जाते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए जो successful person होता है वो यह सर्फ चीज से हार के फिछे नहीं हटता है वो यह सर्फ चीज को अपना life का हिस्सा मांता और उसी से कुछ लग को सीख लेने का कोशिश करता है कि नहीं भाई next time से ऐसा नहीं होगा तो उसके लिए मेरे को क्या करना होगा उसके उपर मेरे को ध्यान देरा जरूरी है now the ninth point is they ignore negative passion negative passion मतलब क्या होता है आपके अंदर कोई भी काम है आपके अंदर एक skill है आपके अंदर जुनूर है आपके अंदर काम करने का इच्छा है but वो एक negative wife spray कर रहा है किसी के आप उपर मतलब जो होता है कि सामने वाला जो जिसके पास एक negative passion है वो उसे कभी सीख लेने का कोशिश नहीं करता है वो क्या करता है कि उस negative के अंदर अगर कुछ अच्छा है तो लेगा नहीं तो नहीं लेगा यह तो छोड़ भाई जो जैसा है वरसे ही रहने तो मिलको और कुछ नहीं चाहिए वो इग्नोर कर लेता है अच्छ अगर की कोई भी काम अपने एकदम पूरे लगन से पूरे जीजान से पूरे passion से कर रहे हो ना तो आपके अंदर वो जुनूम पैदा हो जाता है कि नहीं भाई यह काम मेरे को खतम करना है और इसी सोच उसके दिमाग में बहट जाता है जब एक आदमे के अंदर यह passion आ जात यह मेरा लाइफ का पैशन है, यह मेरा लाइफ का एम है, इसको मेरा पे अचीव करना ही होगा होती है, उसी ही साब से काम करना है, उस दिन से देखना आपको सक्सेस मिलना स्टार्ट हो गया है, and the last but not the least point is they have effective communication skill, in different kind of jobs like private job, government job or any business, the communication skill is the main power, if you are good, good communicator, good communication skill, उसके बाद आप लोग देख लेना भाई, लोगों के साथ आप कितना अच्छे से, connect कर पाते हो, आपका अगर public relation अच्छा होगा, प्यार अगर अच्छा है, communication skill अगर अच्छा है, तो आप लाइफ में सक्सेस बनोगा, जो भी successful life को आप देखोंगे आप क्या देखते हो, उसका कोई भी speech देखते हो, क्यूंख देखती रहेते हो, क्यूं आपको जो उसका स्पीछ पसंद आता है, क्यों आपको किसी दूसरे जोभी scientist है, या आपको क्यो संदित मैंश्री की speech पसंद आता है क्योंकि उसके अंडर वो communication skill है जिसके मतलब help से वो आपको जो उसको देख रहा है उसको एकदम attract करके रखा है तो ये communication skill होना बहुत ज़रूरी है so guys बस यही था कुछ 10-11 पॉइंट जो एक successful आदमी के अंदर रहता है तो आप भी अब लाइफ में successful आदमी बनना चाहते हो तो आप लोग भी देख लो भाई कि इसके अंदर कौन सा कौन सा गून आपके अंदर है अगर नहीं है तो ट्राइ करो कि उसको कहीं से भी मतलब जुगार करके हो किसी तरह होगा अपने अंदर ले लेने का क्योंकि यह जो positive vibes है आपको like में बहुत success देने वाला है तो बस फिलाल वीडियो में इतना है वीडियो थोड़ा लंबा बन गया तो उसके लिए थोड़ा माफ कर देना और प्लीज इस चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर देना और अगर वीडियो अच्छा लगा उमीद करू वीडियो देखना है जहां पर मैं आप लोग को business idea, business tips या ऐसा कुछ चोटा मोटा चीज के बारे में बताता रहूं तो प्लीज मेरे को उस चीज भी comment section पर बता देना मैं कोशिश करोगा आपके लिए वीडियो लेके आने का बस आज की वीडियो में एकना ही मिलते है नेक्स से लेना, तिक से लेना